अगर हम UPSC prelims के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालाइज करते हैं तो हमें पता चलता है कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से UPSC अब बहुत सारे क्वेश्चंस पूछती है। लास्ट ईयर तो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए थे। और देखो, जब भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से क्वेश्चन पूछा जाएगा तो जो बेसिक चीज़ आपको पढ़नी होती है कि जो ये इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं इनकी मेंबर COUNTRIES कौन-कौन सी हैं। और देखो, हमने देखा है जब भी UPSC ने इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से क्वेश्चन पूछा है ना, ये ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस रहते हैं जो हमेशा न्यूज़ में रहते हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि आउट ऑफ नोवेयर कोई सा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन होगा, एक दो बार हुआ है but that's a rare case, right. तो, अ, G seven, G twenty, SAARC, S C O, ASEAN, ये ऐसे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन हैं जिनको, जिनकी एटलीस्ट आपको मेंबर COUNTRIES पता होनी चाहिए। सो आज की इस वीडियो में हम ऐसी tricks देखेंगे जिससे आप इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के जो मेंबर COUNTRIES हैं उनको याद रख सकते हैं। सो हेलो एवरीवन, नमस्ते and I welcome you all to Honest Talks UPSC। जल्दी से हम इन tricks को देख लेते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि अब प्रीलिम्स बहुत ज़्यादा पास है। अगेन ये tricks मैंने नहीं बनाई हैं क्योंकि it's a waste of my time कि मैं वापस से नई tricks बनाऊं। अच्छा है अगर आपको ये mnemonics पता है तो मैं, मेरा बस पर्पस ये वीडियो बनाने का ये था कि एक ही जगह इन सब चीज़ों को कंपाइल कर दिया जाए, ठीक है। तो देखो, सबसे पहले हम देख लेते हैं ऑफिशियल लैंग्वेजेस ऑफ यूएन, क्योंकि यूएन भी इस बार बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था और ऑफिशियल लैंग्वेजेस से अभी तक क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, पर इस बार हम देख लेते हैं। तो इसका जो निमोनिक है वो है फेजर्स। तो फेसर से आप याद रख सकते हैं, एफ से फ्रेंच हो गया, ए से अरेबिक हो गया, सी से चाइनीज हो गया, ई से इंग्लिश, आर से रशियन और एस से स्पेनिश। ये ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं यूएन की, ठीक है। ये चीज़ हमें, हमने देख ली, राइट। नेक्स्ट हम देख लेते हैं आर्टिक काउंसिल। आर्टिक काउंसिल के कौन-कौन सी मेंबर COUNTRIES हैं। इसका एक बहुत ही फनी निमोनिक है, ये मैंने नहीं बनाया है। तो इसका निमोनिक है Russian C D is fun. तो रशियन से आर, इससे रशिया हो गया, सी से कनाडा, डी से डेनमार्क, आई से आइसलैंड, उसके बाद यहाँ पे एस से स्वीडन, उसके बाद एफ से फिनलैंड हो गया, यू से यूएसए और उसके बाद एन से नॉर्वे हो गया, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं जी ट्वेंटी के बारे में। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ट्वेंटी ट्वेंटी के प्रीलिम्स में भी मेंबर COUNTRIES से क्वेश्चन पूछा गया था और इस बार इंडिया के पास इसकी प्रेसिडेंसी है, इंडिया इसको होस्ट भी कर रहा है, तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो इसका निमोनिक है गुरुजी टीसा अब एसएससी एफसीआई में जॉब करती है। एफसीआई से फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया होता है। सो गुरुजी टीसा अब एसएससी एफसीआई में जॉब करती है, ठीक है। तो जी से हो गया आपका जर्मनी, यू से यूएसए हो गया, आर से रशिया, यू से यूके, राइट, जे से जापान हो गया, आई से इटली हो गया, टी से टर्की, आई से इंडोनेशिया, उसके बाद यहाँ एस से सऊदी अरेबिया, ए से अर्जेंटीना, ठीक है, ए से ऑस्ट्रेलिया हो गया, बी से ब्राजील हो गया, उसके बाद ए, अ, जो यहाँ पे एस है उससे साउथ अफ्रीका हो गया, उसके बाद एस से साउथ कोरिया यहाँ अगेन, उसके बाद सी से चाइना हो गया, एफ से यहाँ पे फ्रांस हो गया, सी से चाइना, आई से यहाँ पे इंडिया हो गया, उसके बाद एम से मैक्सिको, ई से यूरोप में। देखो, अ, जी ट्वेंटी में क्या है, नाइनटीन COUNTRIES प्लस ई यू है, राइट, यूरोपियन यूनियन है, तो ई से यूरोपियन यूनियन हो गया, ठीक है। अब आगे चल लेते हैं जी सेवन में, ये भी बहुत ज़्यादा इस बार न्यूज़ में था, ये हमेशा ही न्यूज़ में रहता है बेसिकली जी सेवन। अब यहाँ पे इसका निमोनिक देख लेते हैं।
तो इसका निमोनिक है जूस विथ यूके जी एफ, ठीक है। तो जूस का जो ई है बस इसको इग्नोर करिएगा। तो यहाँ पे जे से तो जापान हो गया, यू से यूएसए, आई से इटली, सी से कनाडा, ठीक है, यूके से यूके हो गया, जी से जर्मनी हो गया और एफ से फ्रांस हो गया। ये सेवन कंट्रीज है। पहले ये जी एट थी बट फिर रशिया को इससे आउट कर दिया गया था जब रशिया ने क्रीमिया पे इन्वेजन करा था, राइट। अब यहाँ पे हम देखते हैं, सो यहाँ पे गल्फ कॉपरेशन काउंसिल को देख लेते हैं। सो इसका निमोनिक है bus to Qatar and Kuwait. अच्छा, जब हमने मैपिंग के निमोनिक्स देखे थे तो एक निमोनिक था bus eleven of Kuwait and Qatar, तो वो काय का था, वो पर्शियन गल्फ का था, राइट। और यहीं पे bus to Kuwait and Qatar जो है ये गल्फ कॉपरेशन काउंसिल का है। तो बी से अगेन यहाँ पे बहरीन हो गया, यू से यूएई, एस से सऊदी अरेबिया, टी के ओ जो यहाँ पे टी का जो ओ है उसका यहाँ पे ओमान हो गया। सो यहाँ पे कतर किस तो कतर ही हो गया और कुवैत से कुवैत ही हो गया, राइट। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं मेकोंग गंगा प्रोजेक्ट। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि देखो रिवर्स से रिलेटेड वैसे भी UPSC बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है और अगर कोई इंटरनेशनल बॉडी है तो उससे भी क्वेश्चन पूछने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो यहाँ पे इसका निमोनिक है लिम्का टीवी, राइट। तो लिम्का टीवी के एल से जो हो गया वो लाओस हो गया, आई से इंडिया हो गया, एम से म्यांमार हो गया, सी ए जो सी ए है उससे कैम्बोडिया हो गया, टी से थाईलैंड हो गया और वी से वियतनाम हो गया, ठीक है। बहुत ही ईजी था ये, तो इस, ये हमने याद कर लिया, राइट। उसके बाद सार्क का देख लेते हैं। तो सार्क का है M B B S pen. तो M B B S M से मालदीव्स हो गया, बी से भूटान, बी से बांग्लादेश, एस से श्रीलंका, राइट। उसके बाद यहाँ जो पी है इससे पाकिस्तान हो गया, ए से अफगानिस्तान, आई से यहाँ पे इंडिया हो गया और एन से यहाँ पे नेपाल हो गया, राइट। उसके बाद आसियान का देख लेते हैं। सो आसियान का है M B B S cricket I P L on TV, right. तो एम बी बी एस के एम से मलेशिया हो गया, बी से बर्मा, आप याद रख सकते हैं जो म्यांमार का पुराना नाम था वो, बी से यहाँ पे ब्रुनई, एस से सिंगापुर, क्रिकेट के सी से आप याद रख सकते हैं कंबोडिया, आई से इंडोनेशिया, यहाँ पे पी जो है उससे फिलीपींस, एल से लाओस, टी से थाईलैंड और वी से वियतनाम, राइट। उसके बाद यहाँ पे एससीओ का देख लेते हैं। तो एससीओ का निमोनिक है ट्रक से पिकनिक, पिकनिक के पी आई के लगा देना यहाँ पे। आ, तो यहाँ पे ट्रक से पिकनिक, तो टी से तजाकिस्तान, उसके बाद आर से रशिया, यू से उज्बेकिस्तान, सी से यहाँ पे चाइना, के से कजाकिस्तान, ठीक है। उसके बाद पी के यहाँ जो पी है यहाँ पे उससे यहाँ पे पाकिस्तान, आई से यहाँ पे इंडिया हो गया, के से यहाँ पे किर्गिस्तान हो गया। इसके चार ऑब्जर्वर कंट्रीज है जो आपको याद रखनी है। इसका आप निमोनिक याद रख सकते हैं बीमा से, बी से बेलारूस, आई से ईरान, एम से मंगोलिया, ए से अफगानिस्तान, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लास्ट कंट्री जो हमें देखनी है, सॉरी कंट्री बोल रहा हूँ, लास्ट जो मेंबर कंट्रीज हमें किसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की देखनी है जो कि इंपॉर्टेंट है वो है बीमस्टेक की। तो यहाँ पे देखो निमोनिक है बीमस्टेक, भूलना नहीं। तो यहाँ पे जो ई सी है ना इसको आप बस इग्नोर कर सकते हैं, बाकी मैं बताता हूँ। यहाँ से बी से बांग्लादेश हो गया, आई से यहाँ पे इंडिया हो गया, एम से म्यांमार हो गया, एस से श्रीलंका हो गया, टी से थाईलैंड हो गया, राइट।
उसके बाद यहाँ पे बी से अगेन यहाँ पे भूटान हो गया और एन से यहाँ पे नेपाल हो गया। तो देखो जल्दी से हमने ये मेंबर कंट्रीज हमने सारी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की देखी। लास्ट एक वीडियो आएगी प्रीलिम्स से पहले जो मैं लेके आऊँगा, जो कि एक टाइप से पेप टॉक रहेगी, उसमें मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको अपना जो फेयर है वो कंट्रोल करना है, अ, वाइल गिविंग प्रीलिम्स और प्रीलिम्स के कुछ दिन पहले। ट्राई करूँगा, अ, दो तीन दिन में वो वीडियो आ जाए। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you so much for listening it so patiently and I will see you the next time.